नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम कन्या लगन के जातकों के लिए सितंबर 2023 का महीना कैसा रहेगा और उस पर भी विशेष तौर पर जो देवगुरु बृहस्पति की वक्री स्थिति चार महीनों के लिए बनने वाली है उस पर चर्चा करेंगे। और उसी के साथ साथ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपकी जन्म कुंडली में कौन सा ग्रह बहुत योग कारक होता है, कन्या लगन वालों के लिए कौन से ग्रह योग कारक है और जिनके संबंधों से अगर आपकी वो जन्म कुंडली में ऐसा संबंध बन रहा हो या गोचर में कभी ऐसा कोई संबंध आ जाए या दशा अंतर्दशा उन ग्रहों की आपको आ जाए तो आपको जो है प्रबल राजयोग की प्राप्ति हो या जीवन में जो कुछ भी आप चाहते हैं वो सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। तो वो इस वीडियो में उसकी मैं चर्चा भी करूंगा आपके साथ। और वर्तमान में जो रहेगा मुख्य तौर जो मुख्य बिंदु इसमें कवर होने वाले हैं वो है सितंबर के महीने में ग्रहों का जो गोचर है और उसके हिसाब से फिर विभिन्न ग्रहों की अगर आप जो भी दशा चल रही होगी वो क्या कुछ परिणाम लाएगी वो उसकी चर्चा करूंगा। वीडियो को आगे बढ़ाऊं आपसे वही आग्रह है, जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, एक बेल आइकन उसे प्रेस कर दें और हो सके तो वीडियो को शेयर कर दें। तो कन्या लगन वालों के लिए सबसे पहले जो उनका लग्नेश बुध होता है तो वो आप जानते हैं आपके दो केंद्र स्थान का स्वामी बनता है, लगन का स्वामी बनेगा बुध और उसके अलावा आपके जो है वो दशम स्थान का, जो केंद्र का सबसे पावरफुल हाउस होता है वो दशम स्थान होता है। जिस प्रकार से त्रिकोण का सबसे पावरफुल स्थान जिसको लक्ष्मी स्थान कहा जाता है वो नवम भाव होता है। तो अब केंद्र का सबसे मजबूत घर जो है वो आपकी जन्म कुंडली का बुध है और बुध की स्थिति जो इस समय है वो वक्री स्थिति में गोचर कर रहे हैं बुध महाराज और 16 सितंबर तक सूर्य के साथ बारहवें भाव में है और सूर्य आपकी जन्म कुंडली में बारहवें भाव का ही स्वामी होता है और बुध की स्थिति बारहवें भाव में है। लग्नेश का बारहवें में जाना स्वास्थ्य के प्रति थोड़ी चिंता जरूर दर्शाता है, परंतु दशमेश का कर्म स्थान के स्वामी का बारहवें भाव में जाने का मतलब है बुध की ये दशा अंतर्दशा थोड़ा खर्चे कराएगी। उसके अलावा जिनका कार्य व्यवसाय विदेशों से संबंधित है या बाहर से थोड़ा दूर की जिसमें डिस्टेंस ज़्यादा है या यात्राएं करनी पड़ती है या ऐसे संबंधों से जो दूर के संबंध हैं उनसे आप लोगों को लाभ की स्थितियां बनती हुई नजर आएंगी। चाहे वो दूर के फिर रिश्तेदार हो गए या दूर के कोई जान पहचान है, दूर का यार मित्र है, जरूरी नहीं कि विदेशों में बसे हो, कहीं आपके शहर से दूर रहते हो, तो उनके सहयोग से उनके संबंधों से आपको लाभ मिल सकता है और व्यय उन पे आपको करना पड़ सकता है। तो कुल मिलाकर के आय और व्यय की स्थितियां बुध की इस दशा अंतर्दशा में आपको प्राप्त होने वाली है। तो ये बुध की वजह से होगा। उसके बाद मैं सूर्य ग्रह की बात करता हूं। आपकी जन्म कुंडली में सूर्य बारह भाव का स्वामी होता है और बारहवें भाव का स्वामी एक तरह से न्यूट्रल होता है। जिस किसी भी ग्रह के साथ वो बैठ जाएगा वो उस ग्रह के हिसाब से जो है वो सहचार्यता का नियम लगता है, उसके हिसाब से वो परिणाम देता है। तो अब सूर्य महाराज की जो स्थिति है इस समय वो केंद्र के सबसे पावरफुल जो ग्रह है बुध, उसके साथ है। तो ये सूर्य की जो दशा अंतर्दशा आपके लिए रहने वाली है, या सूर्य का ये जो गोचर है आपके पास सितंबर महीने में बहुत ज़बरदस्त रहने वाला, बहुत उत्तम आपको ये राजयोग दिला सकता है, क्योंकि ये आपका सूर्य जो है वो इस प्रकार से बुध की तरह परिणाम देना शुरू करेगा, क्योंकि सहचारिता का नियम लगता है यहाँ पर। तो अच्छे रिजल्ट आपको सूर्य की दशा अंतर्दशा में मिलेंगे। तो इसका मतलब है सरकार की तरफ से लाभ की स्थितियाँ बनेंगी, सरकार के संबंध में आप कोई कार्य करते हैं तो वहाँ से लाभ आपको मिलता हुआ नजर आएगा। स्त्रियाँ हैं तो उनको उनके पति की तरफ से, पिता की तरफ से सुख की प्राप्ति होने वाली है। जो लोग विदेशों में बसे हैं उनके लिए मान सम्मान की प्राप्ति हो सकती है। तो कन्या लगन वालों के लिए ये कुछ परिस्थितियां बनी है। सरकार से ठेका लेना चाहते हैं, उसके अलावा नौकरी के लिए आपको ये बहुत उत्तम राजयोग बना रहा है, क्योंकि दशम केंद्र के साथ इसका योग बन रहा है। तो ये सूर्य आपको इस समय बुध के अनुसार परिणाम देने शुरू करेगा, तो बुध सूर्य आपको अच्छे रिजल्ट देगा। उसके बाद मैं शुक्र ग्रह की बात करूंगा। शुक्र ग्रह आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से त्रिकोण हाउस, जो सबसे पावरफुल त्रिकोण हाउस होता है नवम भाव, उसका स्वामी होता है। तो द्वितीय भाव के परिणाम देने की बजाय ये नवम भाग्य स्थान के परिणाम आपको देगा। और शुक्र इस समय वक्री स्थिति से में गोचर करते हुए आपके लाभ स्थान में कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं। तो शुक्र की स्थिति बहुत ही जबरदस्त मैं कह सकता हूं। आपकी जन्म कुंडली में अगर शुक्र के साथ बुध का योग कहीं हो रहा हो, जिस किसी भी जन्म कुंडली में शुक्र के साथ बुध का योग बन रहा हो या शुक्र के साथ देवगुरु बृहस्पति का योग बन रहा हो, तो ये बहुत उत्तम राजयोग की प्राप्ति है। परंतु मुख्य तौर पर बुध का यहाँ पर अच्छी स्थिति होना बहुत जरूरी है। तो इस समय शुक्र की जो स्थिति है ये अच्छी स्थिति है, लाभ स्थान में गया है, तो शुक्र भी आपको लाभ के अवसर यहाँ पे दिलाता हुआ नजर आ रहा है। और बड़ी अच्छी बात यह है कि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भी इस पर बढ़ रही है, तो एक तरह से संबंध बन रहा है, चतुर्थ केंद्र का संबंध बन रहा है, सप्तम स्थान के केंद्र हाउस का संबंध जो है वो आपके त्रिकोण हाउस नवम स्थान के स्वामी के साथ बन रहा है, शुक्र के साथ। तो ये अच्छे परिणाम आपको लेकर आएगा। तो शुक्र की दशा अंतर्दशा में भाग्य का उदय जाना, विदेशों में जाना चाहते हैं तो विदेशों में जाने के लिए अवसर यहाँ पर ही आपको दिला सकता है। उसके अलावा राज्य सरकार से मान सम्मान की प्राप्ति, पद प्रतिष्ठा, आपका जो है वो आपका मान बढ़ता हुआ नजर आएगा। जो स्त्रियां हैं उनका वैभव बढ़ेगा, उनके जो है वो पति की तरफ से शुभता प्राप्त होगी, पिता की तरफ से कुछ लाभ की प्राप्ति हो जाए, संतान की तरफ से शुभता प्राप्त हो जाए, या शुक्र की वजह से जो है वो स्त्रियों को जो है वो उनके ग्लैमर में या उनके सौंदर्य में या हर तरह से उनको शुभता यहाँ पर शुक्र की ये दशा अंतर्दशा उनको देने वाली है। कुटुंब से भी फायदा हो सकता है, कुटुंब में सौहार्द का वातावरण बना रहेगा, धन की प्राप्ति हो जाए, धन में लक्ष्मी का जो वास घर में हो जाए, स्थायी निवास हो सकता है। तो शुक्र के लिए ये महीना बहुत ही उत्तम बना हुआ है। शुक्र आपके लिए बहुत अच्छे परिणाम देता है। और जैसे मैंने पहले कहा, जब भी शुक्र के साथ बुध की युति हो जाए, देवगुरु बृहस्पति की युति या संबंध कभी भी आपकी जन्म कुंडली में बन रहा हो, तो ये आपको राजयोग दिलाएगा।
उसके बाद मैं बात करूँगा मंगल ग्रह की। तो मंगल की जब भी मैं कन्या लगन वालों की बात करूँगा तो आपको बहुत सजग और सावधान रहने की ज़रूरत होती है, क्योंकि मंगल आपके दोनों ही बुरे घरों का स्वामी बनता है और मंगल वर्तमान में आपके लगन में गोचर कर रहे हैं और वहाँ पर 16 सितंबर के बाद जो है उनका सूर्य के साथ जो है वो मिलन हो जाएगा। तो मंगल वैसे ही जैसे मैंने आपको पहले कहा कि अच्छे परिणाम आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से नहीं देते हैं, परंतु इस समय जो है ये लगन जिसको उसका शत्रु के घर में बैठे हैं लेकिन केंद्र हाउस में गया है, तो इसमें कहीं ना कहीं जो है इसकी अशुभता में कमी आ जाएगी। अशुभता में कमी आ जाने की वजह से कुछ शुभ परिणाम आपको इस समय मंगल की वजह से मिल सकते हैं, जिसमें कि परिश्रम पराक्रम के दम पर आप आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। परंतु चोट लगने का, सिर में चोट लग जाना, सिर में दर्द हो जाना, व्यर्थ का भ्रमण हो जाना या कुछ समस्याएं फिर भी मंगल की दशा अंतर्दशा में आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि अपने शत्रु के घर में गया है। तो मंगल की स्थिति इस महीने आपके लिए अच्छी नहीं है। उसके बाद मैं देवगुरु बृहस्पति की बात, ग्रह की बात करूं तो शनि ग्रह त्रिकोण स्थान, पंचम स्थान के स्वामी होकर के इस समय जो है वो छठे स्थान में स्वराशि में गोचर कर रहे हैं। छठे स्थान में शनि या क्रूर ग्रह के जाने पर व्यक्ति को जो होता है शत्रुओं की तरफ से परेशानी कम हो जाती है। कोर्ट कचहरी मुकदमा, लिटिगेशन, क्रिमिनल सूट फाइल करना है, इस तरह के जितने भी कार्य होते हैं जिसमें हिंसा का प्रभाव रहता है, उसमें व्यक्ति को ये विजय दिलाता है। लोन संबंधी कार्यों में, रोग संबंधी जो चिंताएं हैं, आपको कष्ट हैं शरीर के, वो सब दूर करता है। और सबसे ख़ास तौर पर सर्विस सेक्टर, चलो जो लोग जुड़े हुए हैं या सर्विस करते हैं किसी इंडस्ट्रीज़ में या कहीं किसी के पास काम करते हैं, उनको कन्या राशि वालों को लाभ की स्थितियां बनेगी। जो हेल्थ सेक्टर से जो लोग जुड़े हुए हैं, नर्सिंग का जिनका काम है, हेल्थ एंड हाइजीन का काम जिनका है, छोटे बच्चों को जो स्कूल चलाते हैं, किंडर गार्डन्स है, उन सभी को लाभ की स्थितियां उत्पन्न करेगा शनि महाराज यहाँ पर। उसके अलावा शनि जो है वो सबॉर्डिनेट से जो आपके अधीन काम करने वाले हैं, नौकर चाकर का सहयोग मिलता है, नौकरों का अच्छा सहयोग मिलेगा आपको। हर कार्य जो है आपका जो है वो इन नौकर चाकर की वजह से जो है वो आसान होता हुआ नजर आएगा। अच्छी स्थिति है शनि महाराज की। क्रूर क्रूर ग्रह जितने, क्रूर संबंधी जितने भी काम होंगे उन सभी में शनि यहाँ पर आपकी पूर्ण रूप से मदद करेंगे। राहु केतु की बात करें, राहु गुरु चंडाल दोष में अब बहुत ज़्यादा कमी कर रहा है, सप्तम भाव में गोचर कर रहा है। देवगुरु बृहस्पति की बात करूं, देवगुरु बृहस्पति इस समय आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से अष्टम स्थान में गोचर कर रहे हैं और अष्टम स्थान से जो इसकी दृष्टियां जो पड़ने वाली है, नवम पंचम दृष्टि, बारहवें भाव पे इसकी दृष्टि पड़ने वाली है और चतुर्थ स्थान सुख स्थान में देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ने वाली है। तो जो लोग विदेशों में बसे हैं उनको लाभ की स्थिति यहाँ पे दिलाएगा। अष्टम स्थान संबंधी जो गुह्यतम गुह्य ज्ञान होता है, जो जो रिसर्च से रिलेटेड जो लोग जुड़े हुए हैं, रिसर्च के कार्यों से जो लोग जुड़े हैं, उन सभी को लाभ की स्थिति यहाँ दिलाएगा। सुख सुविधाओं का, सुख भोग का सामान घर में प्राप्त कराना है, उसमें देवगुरु बृहस्पति आपकी पूर्ण रूप से मदद करेंगे। तो देवगुरु बृहस्पति की स्थिति बहुत उत्तम है। राहु की बात करूं, राहु गुरु चंडाल दोष का यहाँ पर जो है बहुत कुछ कमी होती हुई नजर आ रही है।
और राहु भी इस समय जो है वो मंगल और गुरु के अनुसार आपको परिणाम देगा। तो गुरु इस समय शुभता की ओर बढ़ रहे हैं तो राहु भी आपको अचानक जो है अष्टम भाव में लाभ दिलाता है। हालांकि इससे पहले आपको इसने गुप्त रोग दे रखे होंगे, आपको परेशानियां, रुकावटें, काम में नहीं बन रहे हैं, विघ्न हो रहा होगा, हम हर कार्य जो है वो डिले होता जा रहा होगा, परंतु अब राहु इस समय जो है आपको अचानक लाभ की स्थिति आपके जीवन में ला करके खड़ा कर देगा। ससुराल से पैसा दिलाना हो, आ, किसी की मृत्यु के पश्चात पैसा मिल जाए, एलआईसी का पैसा मिल जाए, ग्रेचुटी का पैसा है, पेंशन का पैसा है, ये सभी तरह का पैसा जो है वो राहु इस समय आपको दिलाता हुआ नजर आएगा। केतु की बात करूं, केतु आपके द्वितीय स्थान में है, कुटुंब भाव में, धन स्थान में है, तो कहीं ना कहीं कुटुंब में, कहीं घर परिवार में वैमनस्य की स्थिति उत्पन्न करता है। भोजन ना करना या अभक्ष्य भोजन करना, इस तरह की स्थिति, अनु खाने की रुचि नहीं रहती, इस तरह की स्थितियां वहाँ पे जाकर के बनती हैं। वाणी में कई बार दोष पैदा करता है, परंतु केतु भी अब कमजोर स्थिति में आपके लगन की ओर वक्री स्थिति में मुड़ रहे हैं, तो अभी आपको जो है वो कुटुंब के प्रति या कुटुंब से जो परेशानियां चल रही है उसमें बहुत हद तक कमी हो जाएगी। धन संबंधी जो कमी है या धन के संबंध में जो चिंताएं आपके मन में बनी हुई है वो भी कम होती हुई नजर आएंगी। तो ये कुल मिलाकर की स्थिति अब जो है वो अच्छे के लिए होने वाली है। तो ये था कन्या राशि वालों के लिए सितंबर के महीने का राशिफल, और उसमें खास तौर पर देवगुरु बृहस्पति की जो चार महीने वक्री स्थिति है मेष राशि में, जिसकी नवम पंचम दृष्टि है, वो बहुत शुभ परिणाम आपको लेकर के आएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.